आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Given question है side BC of a triangle ABC has been produced to D on the left and to E on the right hand side of a BC such that angle ABD equals to 106 degree and angle ACE equals to 118 degree then angle A. Okay, तो हमें यहाँ पे एंगल ए यानी कि इस एंगल की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। तो अब यहाँ पे कंसेप्ट क्या अप्लाई करेंगे इस एंगल को फाइंड करने के लिए? कंसेप्ट ये है कि straight line always measures angle 180 degree, ठीक है। यहाँ पे अगर हमें कोई स्ट्रेट लाइन दे रखी है इस टाइप से, ठीक है, और इसका बेसिकली मैंने मान लिया यहाँ पे कोई एक पॉइंट है ओ, ठीक है, तो इस पॉइंट पे ये जो बेसिकली स्ट्रेट लाइन है ये जो एंगल बनाएगी, ठीक है, ये एंगल कितना होगा 180 डिग्री, ठीक है। तो straight line always measures 180 degree angle, ठीक है। अब यहाँ पे ये एंगल 106 डिग्री है, तो ये एंगल कितना होगा यहाँ पे, तो ये कंप्लीट एंगल कितना होना चाहिए यहाँ पे 180 डिग्री, और ये एंगल 106 डिग्री है, ठीक है। तो 180 डिग्री माइनस 106 डिग्री ये कितना हो जाएगा यहाँ पे, ये हो जाएगा बेसिकली 74 डिग्री, ओके। ऐसे ही सेम कंसेप्ट हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे। यहाँ भी बेसिकली ये कंप्लीट एंगल कितना होना चाहिए, ये एंगल होना चाहिए 180 डिग्री, और ये 118 डिग्री दे रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये एंगल कितना हो जाएगा, ये एंगल हो जाएगा बेसिकली, ये एंगल कितना हो जाएगा यहाँ पे 62 डिग्री, ओके। अब हमें यहाँ पे इस ट्राइंगल के दो एंगल तो फाइंड हो गए। अगर यहाँ पे मैं ट्राइंगल ए बी सी को देखूंगा तो ट्राइंगल ए बी सी के तीनों इंटरनल एंगल का जो सम होता है वो कितना होता है 180 डिग्री, ठीक है। तो angle A plus angle B and plus angle C equals to कितना होगा ये 180 डिग्री, ठीक है। तो angle A plus angle B की वैल्यू क्या है यहाँ पे 74 degree and plus angle C की वैल्यू क्या है यहाँ पे 62 डिग्री इक्वल्स टू क्या है ये 180 डिग्री, ठीक है। तो एंगल ए प्लस ये कितना हो जाएगा 136 डिग्री इक्वल्स टू 180 डिग्री। तो यहाँ से एंगल ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी 180 डिग्री माइनस का 136 डिग्री, ओके। तो एंगल ए आ जाएगा यहाँ पे बेसिकली 44 डिग्री, और यही हमें यहाँ पे फाइंड करना था, ठीक है। तो जब यहाँ पे मैं अपना ऑप्शन चेक करूंगा, okay, then option first is our right answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।